हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। आप सभी के लिए 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड क्वेश्चन लिया गया है, जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम से ये सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड लिया गया है, जो आने वाले एग्जामों के लिए ये सभी क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट साबित होगा। फ्रेंड्स, आप सभी को प्रत्येक क्वेश्चन के लिए पाँच सेकेंड का समय दिया जाएगा, इसमें आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन है कि एकमात्र अधातु जो द्रव अवस्था में मौजूद है। आपके सामने चार ऑप्शन है फ्रेंड्स, ब्रोमीन, पारा, बोरान, क्लोरीन। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए ब्रोमीन। ब्रोमीन जो होता है फ्रेंड्स एकमात्र अधातु है जो द्रव अवस्था में मौजूद है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिसपुर निम्न में से किस राज्य की राजधानी है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। आपके सामने इसका भी चार ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन है असम, बी ऑप्शन है जम्मू और कश्मीर, सी ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश, डी ऑप्शन है तमिलनाडु। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा असम। असम राज्य की जो राजधानी है दिसपुर है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तल दर्पण की फोकस लंबाई कितनी होती है? तो उत्तल दर्पण की जो फोकस लंबाई है कितनी होती है फ्रेंड्स? आपके सामने इसका चार ऑप्शन है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऋणात्मक। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी। उत्तल दर्पण की जो फोकस लंबाई होती है फ्रेंड्स ऋणात्मक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सावित्री नदी कहाँ स्थित है? इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। आपके सामने चार ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन है महाराष्ट्र, बी है त्रिपुरा, सी है गुजरात, डी है गोवा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा महाराष्ट्र। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कैल्शियम कार्बाइड पर पानी गिराने से उत्पन्न गैस होती है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स जब कैल्शियम कार्बाइड पर पानी गिराया जाता है तो उसमें से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा डी एसिटिलीन। तो कैल्शियम कार्बाइड पर पानी गिराने से उत्पन्न गैस एसिटिलीन होता है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्था कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स आपके सामने चार ऑप्शन है, पेइचिंग, कराची, फिलीपींस, कटक। तो प्रश्न आपका है फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्था कहाँ स्थित है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी फिलीपींस। तो अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्था फिलीपींस में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसकी कमी से घेंघा रोग होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी आयोडीन की कमी से फ्रेंड्स घेंघा रोग होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस हर वर्ष मनाया जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। आपके सामने चार ऑप्शन है, सत्रह अक्टूबर, पंद्रह अक्टूबर, सोलह अक्टूबर, अट्ठारह अक्टूबर। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए, तो सत्रह अक्टूबर। सत्रह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस हर वर्ष मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश के विद्युत चुंबकीय तरंगों की खोज किसने की थी? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बताएं फ्रेंड्स। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी, मैक्सवेल। तो मैक्सवेल ने प्रकाश के विद्युत चुंबकीय तरंगों की खोज की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो किस में पर्याप्त विटामिन सी होता है फ्रेंड्स? तो आपके सामने चार ऑप्शन हैं, आंवला, सेब, केला, पपीता। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए, आंवला। आंवला में पर्याप्त मात्रा में विटामिन सी होता है। तो फ्रेंड्स आप कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर लिखें कि 10 क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन का आंसर सही हुआ है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.